नमस्ते दोस्तों। दोस्तों प्रस्तुत है हिंदी में जीवन एक नाटक और गुजराती में मानवीनी भवाई उपन्यास का भाग नंबर सात। इसके बाद के दिन कालू को सोपन की तरह याद आते हैं। सितारों से झिलमिलाते उस आसमान की ओर एक टक देखते स्मरण तल में डुबकी लगाकर याद करने लगता है तो जैसे छप्पर खुलने लगता है। सरल स्वभाव का उसका युवा ससुर गला जंगल की नील गाय के छोटे और नए बैल लेकर आया है। गाड़ी में कुछ भर निकाल रहा है। चार एक साल का वह खुद कोदर और छोटी सी राजू रोड़े ला लाकर घर बनाने का खेल खेलते हैं। दो शरारती सांडों को छोटी गाड़ी में जोतकर बूढ़ा बाप गांव बाहर के खेतों में ले जाकर साध रहा है। वह खुद और राजू भी पीछे पीछे जाते हैं। सांड भड़कते हैं। उबा हुआ बाप कालू और राजू को गाली देता चीखता है, छोरे बाड़े में चला जा, यह अभी मार डालेगा, अभागे, अरे रास्ते से हट जा एक और। और छोटी गाड़ी की खड़खड़ आवाज़, भागते सांडों की बजती हुई खुरें और बाप की चीखें अब भी कालू के मन में गूंज उठती हैं। कैसे सुहावने दिन और इस गांव का सिवान भी कैसा हरा भरा था। मुंह में तेल भरकर जैसे कोई तैराक कुएं के तल तक पहुंचकर तेल फूंके और जैसा उजाला हो जाए। तल पड़े तांबे पीतल के घड़े और मिट्टी के बर्तनों के ठीकरे, कीचड़ और पत्थर वगैरह ज्यों झिलमिला उठे, वैसे ही कालू की दृष्टि में चार दशक, छप्पन के अकाल पहले के बीस साल से अब तक का जमाना दिखाई देने लगा, चमकने लगा। खुद बैठा है इस खेत में। अरे जहाँ ये मचान था वहाँ एक ज़बरदस्त जाला था। उस ओर जीर्ण बरगद का चौथाई हिस्सा ही बच पाया है। जहाँ कुआं खोदा है वहाँ खोह थी और नदी तीर तो अब तो सारा बराबर हो गया है। पर उस समय किसमें ताकत थी कि दिन दहाड़े भी वहाँ जा सके। एक लंबी सांस लेते हुए कालू ने तंबाकू निकालने के लिए बगल में रखा हुआ पांच बटन वाला काला कोट उठाया। न जाने क्यों उसका मन फिर से भूतकाल के गलियारे में ही चला जाता था। धरती के कपड़े भी कैसे हैं और आदमी के भी। नहीं तो उस वक्त तो थे अहिर जैसे, कमर पर घेरदार और छोटे छोटे कुर्ते।
धोती भी छोटी और उम्र बड़ी कि सिर पर पगड़ी बांधना शुरू कर देते थे और आज तो मुझसे बूढ़े आदमी के पास भी पांच बटन वाला कोट और साफा है। हुक्का लेते हुए उसी ओर ताकता रहा। अरे उस हुक्के को ही देखिए, नए नए आ रहे हैं और दिन ब दिन कैसा आकार और कैसी खूबसूरती। पर किस काम की खूबसूरती, पाँच बरस में तो फूट जाता है। बदरी हुक्के में भी छेद हो जाते हैं और उस समय के बदरी हुक्के तो इतने भारी थे कि उनसे आजकल के नौजवान की कलाइयाँ भी दुखने लगे। आज तो आदमी में से ताकत कम हो गई और कपट बढ़ गया, नहीं तो मेरे बाबा और चाचा के बीच कितना बड़ा बैर चलता रहता था, फिर भी। और हुक्का पीते पीते कालू उस कर्म को देखता रहा। घर के बीच ढाली हुई खाट पर बूढ़ा वाला मृत्युशैया पर पड़ा था। गांव पर गांव के सगे संबंधियों से वह छोटा सा दालान और सारा घर भर गया था। सात एक साल का कालू भी भटकना, शरारत करना छोड़कर खाट के पास खंभे से सटकर खड़ा हुआ था। क्षण भर पहले जो अवाक था वह बूढ़ा वाला कुल बुलाया। आंखें खोलकर इशारे से पानी मांगा, मानो नींद से जगा हो। इस तरह चारों ओर आंखें फेरी। घूमती नजर कालू पर आई, पल दो पल वहीं थिर रही। फिर से वह नजर घूमी और इस तरह पूछा जैसे पाताल से आवाज आ रही हो, भाई, मेरा छोटा भाई परमा। पीछे सिरहाने बैठा परमा खड़ा हो गया। ओ भाई, सामने आकर चारपाई की पाटी पर हाथ टेक कर आंखों से आंखें मिलाकर कहा, ये रहा भाई। भाई, बूढ़े की आंखों से पानी की धारा छूटी। उसने गला साफ करने की कोशिश की। भाई, मेरा ये छोरा किसके सिपुर्द करूं? इसके ससुर गलाजी तो मुझसे भी पहले चले गए। इसका अब तेरे सिवा और कौन है? पिता की गदगद आवाज़ सुनकर ना समझ कालू रो पड़ा। माँ ने उसे खाट के पास बुलाकर गोद में ले लिया। परमा भी जैसे सोच में पड़ गया, भाई को क्या जवाब दे। दिलासा देने की हार्दिक इच्छा जगी, पर वह लजा गया, संकोच होने लगा, कौन मानेगा। ज्यों ज्यों वह बड़े भाई की ओर देखने लगा, त्यों त्यों उसका दिल ज़्यादा अकुलाने लगा। रुलाई भरी आवाज़ में कहा, भाई तू कहता था कि एक कोख में समाए पर इतनी बड़ी धरती पर न समाए। वह बात सही है। परमा की आंखों पर मानो एक बांस पानी चढ़ गया। जबड़ों के टीलों को लांघता वह धारदार होने लगा।
पिता ने कालू को अपने पास बुलाया। उस रोते पुत्र को चुप रखने की, उन आंसुओं को पोंछने की बड़ी तमन्ना थी, पर अपने आंसू ही पोंछे नहीं जा सकते थे। फिर उसने गला साफ करते कहा, बेटे, तेरे इस चाचा को तू चाचा कहे तभी मेरा जी सदगति पा सकेगा। कालू ने कभी परमा को चाचा कह के नहीं पुकारा था। शायद ही इसकी ज़रूरत पड़ती, और कैसे पड़ती। वह शायद ही परमा के घर जाता, और कैसे जाता। माली का फूला हुआ मुंह, वे ईर्ष्या भरी आंखें उसके आंगन में पैर पड़ने ही नहीं देती थी। रण छोड़ नाना भी इससे चिढ़कर बात करते। हाँ, वह मंझला ना था, उसे प्रेम से बुलाता, पर साथ ही साथ घर में उसकी कुछ भी चलती नहीं थी। इस कारण कालू का संबंध चाचा के घर के साथ कुछ भी बंद नहीं पाया। जरूरत पड़ने पर परमा को बुलाना होता तो भी आप कह के निपटा लेता। बोल बेटे, ये तो तेरे चाचा लगते हैं, हम दोनों तो माँ जाए भाई हैं, एक ही कोख में लौटे थे। बोल चाचा, बोल बेटा, तभी। और फिर तो माँ ने भी कालू को समझाना शुरू किया, जबकि परमा वह नहीं कहेगा तो मेरा चाचा होना थोड़े ही मिट जाएगा। ये कहते कालू को गोद में लेने की कोशिश की। इसके बाद फिर भाई को दिलासा देने में लग गया, पर इतने में ही कालू मान गया। जबरन मानो चिपटी हुई जीभ को बलपूर्वक उठाता चाचा कहता हुआ परमा के पैरों के पास आकर खड़ा हो गया। परमा ने हर्षावेश में उसे उठा लिया और गोद में ले लिया और इस मंगल दृश्य को देखने वाला वाला बोल पड़ा, उसने चाचा कहा और तूने उसे गोद में, और बूढ़े वाला की कमज़ोर गर्दन एक और ढल पड़ी। यद्यपि संतोष की भावना अब भी उसकी सुंदर मुछ दाढ़ी पर जगमगा रही थी। बूढ़े के शव को नीचे उतारने के लिए झुके हुए नाथा तथा अन्य संबंधियों के चित्त में भी आज का ये चाचा भतीजे का मिलन रम रहा था। यह पसंद ना आया हो, जहर सा लगा हो तो अपने घर ओलती के नीचे बैठी माली को। यहाँ जो हाजिर थे उनमें रणछोड़ से भी उस पंद्रह साल के नाना का मुंह ज़्यादा तमतमाया हुआ था। चार दिन के बाद चाचा शंकर तथा फूफे के साथ जाकर बनिए के घर से छोटा कालू पिता का बारहवां खरीद लाया और बिरादरी को जाति भोज के लिए न्योता दिया। एक ओर पाँच सौ आदमियों की बिरादरी भोजन कर रही थी, दूसरी ओर माली परमा की खबर ले रही थी। जामींदार होकर तूने तेरे भाई का खरट करवाया और कल मुहे को बगल में लिया, तो क्या मेरे तीन बेटों से तू नहीं अघाया तभी ना?
परमा ने बहुत कुछ कहा, मैं जामिन नहीं हुआ हूँ, लेखे में मेरा नाम निकले तो तू देखना। पर माली उखड़ पड़ी, तो तुझे इसके साथ जाना ही क्यों पड़ा? भाई के लिए कलेजा कबाब हो रहा था इसलिए ना। सीधी टोली में भोजन करने बैठी। सारी बिरादरी मुंह में हलवे के कोर रखती रखती भी दांतों तले उंगली दबा उठी, ये कैसी औरत है? कोई कोई तो ठिठोली भर कर रहे थे, बहू के बाप का बिरसा खाना है तो बहू के मुंह की दो गालियां भी खानी पड़ेंगी भाई। दूसरी ओर परमा मुखिया पर दया खाने वाले भी बहुत थे, साथ ही साथ उसे बखानते भी थे। घर में काली नागिन है, फिर भी भाई को भूखा न जाने दिया। कहने वाले ने कहा है कि लाठी से पीटे पानी अलग नहीं होता, सो गलत नहीं कहा। जबकि वाला सरीखे वृद्ध लंबी सांस लेते हुए मांगते रहे, भाई मिले तो ऐसा ही मिले कि मौत तो सुधर जाए।